हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel determination study platform में। दोस्तों आज हम आप सभी को बताने वाले हैं क्लास टेंथ के पार्ट लेसन वन यानी पार्ट वन की वास्तविक संख्या के बारे में। दोस्तों exercise 1.2 के बारे में बात करने वाले हैं। क्वेश्चन नंबर दो को देखेंगे दोस्तों। आज क्वेश्चन नंबर दो में जितने भी वन टू थ्री क्वेश्चन है उन सभी को हम सॉल्व कराने वाले हैं। दोस्तों अभी तक चैनल पर नए हैं आप तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और चैनल को अभी तक आपने बेल आइकन को प्रेस नहीं किया तो बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो दोस्तों आज हम आप सभी को बताने वाले हैं क्वेश्चन नंबर दो के सभी क्वेश्चन, ठीक है। तो क्वेश्चन को बहुत ही आसानी तरीके से बताएंगे, आसानी तरीके से समझाएंगे, बहुत ही अच्छे तरीके से समझाने का प्रयास करेंगे। दोस्तों बने रहिए हमारी वीडियो में। यदि वीडियो पसंद आती है तो लाइक करिए और कमेंट कीजिए जहाँ भी कोई आपको डाउट होता हो, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए दोस्तों, हमारा क्वेश्चन जो है, पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के मौस और लस ज्ञात कीजिए। प्रश्न है हमारा, पूर्णांकों के निम्नलिखित युग्मों के मौसा और लसा ज्ञात कीजिए तथा इसकी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल मसा गुणे लसा होता है, ठीक है। दोस्तों हम जानते हैं कि दो संख्याओं का गुणनफल क्या होता है, मौसा, उसके मौसा और उसके लसा के गुणनफल के बराबर होता है, ठीक है। तो ये हम सिद्ध करके दिखाएंगे कैसे हो रहा है, इसकी जांच करना है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, छब्बीस और इक्यानवे का लसा और मसा निकालेंगे। लसा और मसा निकालने के लिए इन दोनों का गुणनखंड करेंगे दोस्तों, ठीक है। गुणनखंड करेंगे यहाँ पे। तो देखिए दोस्तों छब्बीस का यदि हम गुणनखंड करते हैं, पहला क्वेश्चन हमारे छब्बीस का यदि गुणनखंड करते हैं तो दो से करेंगे सबसे पहले, दो एकम दो और दो तिहाई का छः, अब तेरह से कट जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये तेरह किसी संख्या से नहीं कटता है, तेरह से कट गया, तेरह कम तेरह, ठीक है। अब इसी तरह से इक्यानवे का भी गुणनखंड करेंगे, इक्यानवे का। अब दोस्तों यहाँ पे देखिए छब्बीस का गुणनखंड कर दिए, ठीक है, इक्यानवे का गुणनखंड करेंगे, इक्यानवे का सात से करेंगे, सात एकम सात, दो इधर जाएगा इक्कीस हो जाएगा, सात तरीका इक्कीस। अब तेरह से काट देंगे दोस्तों, तेरह से करेंगे तो क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से हमारा जो गुणनखंड है ये हो जाएगा। तो देखिए दोस्तों सबसे पहले हम जानते हैं कि छब्बीस का जो गुणनखंड हमारा हमने किया दो गुणे तेरह होगा, ठीक है। तो हम इस तरह से लिख सकते हैं छब्बीस बराबर दो गुणे तेरह, ठीक है। ऐसे ही इक्यानवे का जो हमने किया, इक्यानवे बराबर हो जाएगा हमारा, इक्यानवे को लिख सकते हैं सेवन गुणे तेरह, ठीक है। अब दोस्तों एच सी एफ क्या होता है, H C F, H C F का मतलब होता है मौसा, ठीक है, यानी कि ये मौसा हिंदी में लिख देते हैं दोस्तों, मौसा। मौसा बराबर हमारा हो जाएगा इसमें जो कॉमन रहेगा, ठीक है, दो और सात कॉमन है नहीं, तेरह तेरह कॉमन है, तो जो चीज़ कॉमन रहेगी वही होता है मौसा। तो तेरह क्या होगा हमारा मौसा हो जाएगा, ठीक है, ये हमारा मौसा हो गया। दोस्तों लौसा कैसे निकालेंगे इसमें, लौसा यानी कि एलसीएम, लौसा बराबर होगा दोस्तों हमारा, ये देखिए दो और सात, दो और सात अलग अलग संख्याएं हैं तो दो और सात लिख लेंगे। और जो सेम संख्या रहेंगी उसमें या तो ये लिखना है या तो ये लिखना है, ठीक है, कोई एक संख्या, दोनों में से कोई एक संख्या लिखनी है तो एक तेरह लिख देंगे, ठीक है, ये हो जाएगा। और इसका गुणा करा देंगे तो यही हमारा लौसा हो जाएगा, ठीक है। इसका गुणा करा लेते हैं दोस्तों, सात दूना का चौदह, चौदह में तेरह का गुणा कराएंगे तो वन एटी टू आएगा, ठीक है, एक सौ बयासी आएगा, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये जो हमारा हो गया लसा और मसा हो गया। और हमें परिकल्पना दी गई है क्या कि सिद्ध कीजिए यानी जांच कीजिए कि दो संख्याओं का गुणनफल किसके बराबर होता है, लसा और मसा के गुणनफल के बराबर होता है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे दोस्तों दो संख्याओं का, इसी आइडेंटिटी पर हमको क्या करना है, जांच करना है। दोनों संख्याओं का गुणनफल बराबर लस गुणे मस, ठीक है। तो दोस्तों लसा गुणे मसा करेंगे। सबसे पहले हम दोनों संख्याओं का गुणनफल यानी दो संख्याएं कौन कौन सी है, पहला है छब्बीस पहली संख्या, इक्यानवे दूसरी संख्या, ठीक है। तो छब्बीस गुणे इक्यानवे ये संख्याएं हैं हमारी दोनों संख्याएं, इनका गुणनफल हमने लिखा। फिर लसा गुणे मसा लिखना है, तो छब्बीस का लसा, छब्बीस और इक्यानवे का लसा और मसा कितना है, लसा कितना है तेरह, सॉरी लसा जो है ये है एक सौ बयासी, ठीक है, और मसा हमारा है तेरह, ठीक है। अब देखिए दोस्तों इसका अगर गुणा इसमें कराते हैं तो हमारा जो है कैलकुलेशन आएगा two thousand three hundred sixty six, तेईस सौ छाछठ आएगा दोस्तों। और इसका भी यदि कैलकुलेशन करते हैं तो तेईस सौ छाछठ आएगा, यानी कि ये सिद्ध होता है कि ये दोनों आपस में क्या होते हैं, बराबर होते हैं। दो संख्याओं का गुणनफल बराबर होता है लसा गुणे मसा, ठीक है। तो ये हमारी जांच हो गई, ठीक है। तो इसी तरह से हमारा आंसर लिख आता जाएगा दोस्तों, इसी तरह से हम क्वेश्चन को करते जाएंगे। इसी तरह से दोस्तों अगला क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर दो है, इसी में का क्वेश्चन नंबर दो का है दूसरा, पाँच सौ दस और बानवे का लसा और मसा निकाल करके ये हमें जांच करना है कि दो संख्याओं का गुणनफल क्या होता है, लसा गुणे मसा के बराबर होता है। तो दोस्तों पाँच सौ दस है और बानवे है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, पाँच सौ दस और बानवे का गुणनखंड करेंगे, ठीक है। तो पाँच सौ दस का अगर यदि गुणनखंड करते हैं हम तो पाँच सौ दस का गुणनखंड करेंगे, ये दो से कटेगा, दो दूना के चार, दो पचे दस, दो पचे दस, ठीक है। अब तीन से कटेगा, तीन से काटेंगे तो तीन नौ अट्ठे चौबीस, एक जाएगा तीन पचे पंद्रह। फिर पाँच से काटेंगे दोस्तों, पाँच पाँच एक कम पाँच होगा, तीन जाएगा इधर पाँच सत्ते का पैंतीस। अब ये किससे कटेगा, सत्रह से ही कटेगा, सत्रह कम सत्रह, ठीक है। ये हो गया दोस्तों पाँच सौ दस का जो गुणनखंड हमें प्राप्त हुआ, दो गुणे तीन गुणे पाँच गुणे सत्रह, ये हमें प्राप्त हो गया, ये हमें मिल गया। अब दोस्तों हमें बानवे का लस गुणनखंड निकाल लेना है। बानवे का यदि गुणनखंड निकालेंगे, सबसे पहले दो से काटेंगे, दो चौका आठ होता है, दो छः के बारह हो जाएगा। फिर दो से काटेंगे, दो दूनी चार और दो तीन का छः हो जाएगा। अब दोस्तों ये तेईस से ही कटेगा, क्योंकि तेईस किसी और अन्य संख्या से नहीं कटती है, तो तेईस से कम तेईस। अब दोस्तों यहाँ पे बानवे का जो गुणनखंड निकला, ये दो गुणे दो गुणे तेईस निकल गया, ठीक है। अब दोस्तों इसमें देखेंगे कि क्या कामन है, अगर जो कामन है वही हमारा मौसा हो जाएगा, तो मौसा बराबर हमारा होगा, मौसा बराबर ये दो कामन है, केवल दो कामन है, तो दो हमारा मौसा हो जाएगा, ठीक है। लौसा बराबर जब निकालेंगे तो जो कामन है उसमें से एक लेंगे, एक संख्या, चाहे ये ले चाहे ये ले, तो एक संख्या ले लिए, इनमें से सभी संख्या लेंगे, ठीक है। दो लेंगे, ये दो, ठीक है, गुणे फिर ये तेईस, गुणे फिर ये तीन गुणे फिर ये पाँच गुणे फिर ये सेवनटीन, ठीक है। दोस्तों इन संख्याओं का यदि हम गुणनखंड गुणा गुणा करा दें तो ये हमारी जो संख्याएं हैं इसका जो मान आएगा वो यूँ आएगा दो तेईस हज़ार चार सौ साठ। अब देखिए दोस्तों हम जानते हैं कि दो संख्याओं का गुणनफल क्या होता है, दोनों संख्याओं का गुणनफल गुणनफल बराबर लस गुणे मस। इस पर हमें क्या करना है, जांच करना है इसकी, ठीक है। तो दो संख्या कौन है, पाँच सौ दस है एक संख्या गुणे दूसरी संख्या बानवे बराबर लस मस। इसका क्या है, इसका जो लस है ये तेईस हज़ार चार सौ साठ है और गुणे में मसा जो है दो है, ठीक है। तो इसका अगर गुणा करा देंगे दोस्तों, इसका यदि हम गुणा कराते हैं, ठीक है, तो इसका गुणा कराने पर हमें प्राप्त होगा छियालीस हज़ार नौ सौ बीस और इसका इस इस तेईस हज़ार चार सौ साठ में दो का गुणा करा देंगे तो दो शून्य शून्य, दो छः के बारह का दो से एक, दो चौको आठ एक नौ और दो तिहाई का छः, दो दूनी चार, यानी कि देख रहे हैं यहाँ पे सेम नंबर प्राप्त हो रहा है दोस्तों, ठीक है। तो सेम नंबर यदि प्राप्त हो रहा है तो ये क्या है, इस परिकल्पना को सिद्ध कर रहा है, ठीक है। परिकल्पना की जांच क्या है, सत्य है, ठीक है। अगला दोस्तों क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तीन है, तीन सौ छत्तीस और चौवन का गुणनखंड ज्ञात कीजिए। सबसे पहले इसका गुणनखंड ज्ञात करेंगे, उसके बाद इसका लसा मसा निकालेंगे, ठीक है। तो इसका गुणनखंड निकालेंगे दोस्तों तीन सौ छत्तीस का, तीन सौ छत्तीस का यदि गुणनखंड करते हैं तो दो से काटेंगे दो, दो एकम दो और दो छक्के बारह, दो अठे सोलह, फिर दो से काटेंगे दो अठे सोलह, दो, दो, दो चौका आठ, फिर दो से काटेंगे दो चौका आठ, दो दूनी चार। दोस्तों समझते जाइएगा, दो दूनी चार, दो एकम दो। अब तीन से काटेंगे दोस्तों तीन सत्ते इक्कीस हो जाएगा, फिर सात से काटेंगे सात एकम सात हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए ये चौवन का निकालेंगे, चौवन का हमने निकाला तीन सौ छत्तीस का, तीन सौ छत्तीस का हमें क्या प्राप्त हुआ, दो गुणे दो गुणे दो, ठीक है, दो गुणे तीन गुणे सात, ये हमें प्राप्त हो गया। चौवन, अगर चौवन का गुणनखंड निकालते हैं तो दो से काटेंगे दो, दो दूनी चार, एक जाएगा दो सत्ते का चौदह, तीन से काटेंगे तीन नवा सत्ताईस, तीन से काटेंगे तीन तिरी का नौ, तीन कम तीन, ठीक है। तो इसका मिलेगा हमें दोस्तों दो गुणे तीन गुणे तीन गुणे तीन। अब दोस्तों इसमें देखेंगे क्या क्या कामन है, तो दो कामन है दोस्तों, इसमें तीन भी कामन है, ठीक है, ये तीन कामन है और कुछ कामन नहीं है, ठीक है, और कुछ कामन नहीं है। तो मौसम हमारा क्या हो जाएगा, जो कामन है वही, दो कामन है और तीन कामन है, तो दो तिहाई का छः, ठीक है। और लसा बराबर जो होगा वो जो कामन है उसमें से एक संख्या और बाकी सारी संख्या है, जो कामन है उसमें से एक संख्या, एक संख्या क्या है दो, और इसमें कामन है तो तीन, ठीक है, ये ले लिए, और तीन बाकी दो तीन बचा है तो दो तीन वो भी लिख देंगे गुणे तीन। अब ऊपर जाएंगे एक दो तीन दो है तो दो गुणे दो गुणे दो गुणे में सात, ठीक है, ये बचा है। तो इसका यदि हम गुणा गुणा करा देते हैं दोस्तों, मौसम हमारा छः निकल गया है, ठीक है, इसका गुणा कराएंगे तो ये आएगा तीन हज़ार चौबीस, ठीक है, तीन हज़ार चौबीस इसका लसा आ जाएगा, ठीक है। तो हमें क्या करना है, दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का गुणनफल बराबर लसा गुणे मसा, इसकी जांच करनी है, लसा गुणे मसा इसकी जांच करनी है, ठीक है। तो दो संख्याएं कौन कौन सी है, तीन सौ छत्तीस है एक संख्या, गुणे में चौवन है, बराबर में इसका लसा कितना है, लसा है तीन हज़ार चौबीस, तीन हज़ार चौबीस और मसा कितना है छः, ठीक है। तो इसमें गुणा करा देंगे दोस्तों, इसका यदि गुणा कराते हैं तो एक हज़ार अठारह हज़ार एक सौ चौवालीस आएगा, बराबर में इसका गुणा कराते हैं तो अठारह हज़ार एक सौ चौवालीस आएगा, ठीक है। ये दोनों आपस में क्या है, बराबर हैं, ये परिकल्पना सत्य है। तो इस प्रकार से दोस्तों आप सभी क्वेश्चन को कर लेंगे। आशा करता हूँ ये वीडियो समझ में आई होगी। यदि।